Matrix या matrix या कॉलब या डिफरेंट किस्म के जो आप स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर वैल्यूज़ लिखते हैं वो आपने बड़े पढ़े होंगे। linear algebra के अंदर वेक्टर्स जो मैंने पिछले लेक्चर्स में बताए हैं और अभी जो हम पढ़ने वाले हैं matrix या matrices, ये बड़े मैटर करते हैं। और ये होते क्या हैं, क्यों इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में डिस्कशन बहुत लंबी तूल पकड़ जाएगी। मैंने अलजबरा के बेसिक लेक्चर में भी आपको बताया। सिर्फ इतना समझा देता हूँ कि जब आप कंप्यूटर विजन यानी कि Machine Learning के ऊपर आप कुछ ऐसे टास्क करते हैं कि आप तस्वीर दें और तस्वीर आइडेंटिफाई होकर आपके सामने आ जाए, इसके पीछे सारी की सारी थ्योरी matrix की प्रोडक्ट्स की बेस पे बनती है। और ख़ास तौर पे आपका कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क वो सारे के सारा आपका इस पे बेस करता है, matrix को किस तरीके से आप लेके चलते हैं और linear algebra क्या है। बेसिकली तो आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क जो है वो सारे का सारा linear algebra की बेस पे ही बन रहा है, but on the other side we will see कि उसको एल्गोरिथम को बनाने के लिए आप कौन कौन सी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हैं। यहाँ पे आपके सामने matrix की एक मैंने डेफिनेशन लिखी है। अब इसको पहले आइडेंटिफाई करते हैं कि क्या हमने डेफिनेशन जो लिखी है वो आपकी समझ में आती है, then we will move forward. Matrix, M A T I R T R I X, matrix. अक्सर औकात आपने फिल्मों के अंदर भी देखा होगा कि matrix जो है उसमें ग्लिच आ गया। ग्लिच क्या है? ये जिस अंदाज में हम रह रहे हैं, हमारी जो स्पेस है ये भी एक matrix है। और थ्योरेटिकली दुनिया इतने नहज पे पहुंच चुकी है कि पीपल आर थिंकिंग कि दुनिया में कोई एग्जिस्ट नहीं कर रहा, ये सिर्फ हमारे दिमाग की चीज़ें हैं जो हमारे सामने फील हो रही हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, usually it's not happening, it's just in our mind. So ये भी हो सकता है, और इसको matrix भी बोलते हैं लोग कि matrix के अंदर आपका दिमाग जो चीज़ों को परसीव कर रहा है आप उसको सामने रख के फिर आगे चल रहे हैं। इसी वजह से लोग कहते हैं कि matrix जो है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। That matrix is matrix is different one. हम रियाजी के मैथमेटिक्स के matrix की बात कर रहे हैं, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। मैं उस पॉइंट पे भी आता हूँ कि फिलोसफिकली लोग क्या क्या समझते हैं matrix को और किस तरीके से यूटिलाइज करते हैं। But first we will see a matrix is a rectangular array. एक अरे होती है आपके पास इस तरीके से टू बाय थ्री, ठीक है। ये ऊपर से नीचे भी है या राइट से लेफ्ट भी आप कर सकते हैं टू और थ्री की। लेकिन जब हमने रेक्टेंगल बनानी होती है तो या तो हमें दो इस तरीके से आनी चाहिए चीज़ें, फॉर एग्जांपल टू और थ्री है, फिर एक और डायमेंशन हम इसमें ऐड करें विच इज़ थ्री और फोर, तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, एक matrix बन जाएगा। So usually a matrix is a rectangular array. Array क्या होती है? नंबर की एक सीक्वेंस, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, नमपाई अरेज हमने बड़ी डिटेल में पढ़ी है। I am not going into that detail now, लेकिन आपको इतना बता देता हूँ array is a sequence of things. चलें एक मिसाल मैं आपको दे देता हूँ। मिठाई का डब्बा जब आप लेने जाते हैं, बीच में बर्फ़ी भी लगी हुई है कितार के अंदर, रसगुल्ले भी लगे हुए हैं, गुलाब जामुन भी लगे हैं, एक बेचारा मेसू इधर ही घूम रहा है अलग से। सो, वो जो कितारें बनी होती हैं डिफरेंट चीज़ों की, जिसे हम रोज़ बोलते हैं, उनको हम अरेज भी बोल सकते हैं। और डेटा की ज़ुबान के अंदर जब हम इन रोज़ के डेटा को यानी कि नंबर्स को स्टोर करते हैं इनसाइड आवर कंप्यूटर, तो वो अरेज़ की फॉर्म में स्टोर होते हैं। तो अरेज़ क्या होती हैं, इस पर मैंने बड़ा डिफरेंट लेक्चर्स भी दिए हैं। अगर आप इस कोर्स को ऑलरेडी देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे कि ये सारे का सारा कोर्स टोटली आपको फ्री में अवेलेबल है। So you can find the lectures on NumPy arrays. अच्छा, ये matrix होता है रेक्टेंगुलर अरे ऑफ नंबर्स, इसमें नंबर्स आ सकते हैं, जैसे मैंने दो तीन तीन चार का बनाया, और इसी के अंदर आप नंबर्स की बजाय सिंबल्स भी लेके आ सकते हैं किसी भी किस्म के, और एक्सप्रेशंस भी लेके आ सकते हैं, ठीक है। नंबर्स, सिंबल्स और एक्सप्रेशंस, तीनों किस्म की चीज़ें इसके अंदर आ सकती हैं। हमने यूजुअली पढ़ा है टू थ्री फोर, सिर्फ नंबर्स पढ़े हैं। अगर मैं इसके अंदर two A plus three three, two A plus one, one plus two, इस तरीके से अगर लिखूं तो ये भी हमारे पास एक matrix है, ये हमारे पास वैल्यू है। ऑब्वियसली हम इस एक्सप्रेशन को रिजॉल्व करेंगे तो हमारे पास सिंप्लीफिकेशन के बाद कोई चीज़ आ जाएगी। तो उस एक सिंप्लीफिकेशन के बाद जो चीज़ हमारे पास आती है उनको हम, अ, matrix के अंदर भी स्टोर कर सकते हैं। सो यूजुअली हमारे पास नंबर्स होते हैं, लेकिन सिंबल्स भी, एक्सप्रेशंस भी आ सकते हैं। Arranged in a row and column, तो हमारे पास सिर्फ रोज़ नहीं होंगी, जैसे हमने पिछले लेक्चर में देखा कि दो और तीन हम इस तरीके से लिख के वेक्टर्स बना रहे हैं। अब हमारे पास दो और तीन, ये जो एक कॉलम है इसके साथ चार और पाँच, ये रोज़ भी होंगे। फॉर एग्जांपल ये यहाँ से इस साइड पे जाएँ तो ये रोज़ है, ऊपर से नीचे आएँ तो ये कॉलम है। अब मुझे बताएँ इसमें कितनी रोज़ हैं और कितने कॉलम्स हैं। जो मुझे लगता है पहली रो ये है, दूसरी रो ये है, और अगर कॉलम्स देखूं तो पहला कॉलम ये है, दूसरा कॉलम ये है। तो मेरे पास दो रोज़ हैं और मेरे पास दो ही कॉलम है, ठीक है। अगर मैं इसको बोलूं कि ये matrix की डायमेंशन क्या है तो this is two by two, ठीक है। तो ये टू बाय टू का matrix है जो ऑब्वियसली हमें two by two is equal to four, four हमें नंबर्स या फोर वैल्यूज देगा, ठीक है। तो matrix को ड्रॉ करने के लिए आप क्या करते हैं, आप number of rows and columns बताते हैं या टू वैल्यूज़ बताते हैं कि टू बाई टू का बना दो। अगर मैं थ्री बाई थ्री का बनाऊंगा तो मेरे पास टोटल वैल्यूज़ आ जाएंगी, सॉरी थ्री बाई थ्री का बनाऊंगा तो मेरे पास टोटल वैल्यूज़ आ जाएंगी नाइन। तो थ्री बाई थ्री का मतलब ये है कि one two three, one two two three three, ये नंबर कोई भी हो सकते हैं, मैं सिर्फ रैंडम नंबर्स लिख रहा हूँ। तो ये थ्री कॉलम्स हैं, एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, एक रो, दो रो, तीन रो। तो रोज़ इस तरीके से होती हैं और कॉलम्स ऊपर से नीचे होते हैं। तो मेरे पास थ्री बाई थ्री का ये एक matrix बन गया। तो matrix हम इस तरीके से फाइंड आउट करते हैं और उन्हें बनाते हैं। अब ये जो अंदर matrix के चीज़ें होती हैं इनको हम बोलते हैं एलिमेंट्स ऑफ matrix. ये जो अंदर चीज़ें होती हैं इनको बोलते हैं एलिमेंट्स ऑफ matrix, ठीक है। अब ये एलिमेंट ऑफ matrix जो होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं whenever you are doing some kind of, uh, analysis on, uh, image data. मैं भी आपको बताता हूँ कि हमारे पास जब भी कोई इमेज आती है तो उसका मैट्रिक कैसे बनता है और matrix जो है वो किस तरीके से हमें हेल्प आउट करता है टू आइडेंटिफाई एन इमेज, और इस इमेज को हम अंडरस्टैंड करते हुए किन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, ठीक है। अभी मैं, अ, लेट मी सी कोई ईजी एग्जांपल आपके सामने मैं लेके आता हूँ ताकि आपको आसानी रहे उसको समझने के लिए। जस्ट अ मिनट, ये मेरे पास एक इमेज है, ये थोड़ी सी भद्दी इमेज आ गई है, बट मैं इसको थोड़ा छोटा करता हूँ तो आपको समझ आ जाएगी। ये हमारे पास एक तस्वीर होती है जिसको हम इनपुट बोलते हैं। जब हम कोई तस्वीर देते हैं अपने कंप्यूटर को रीड आउट करने के लिए, तो तस्वीर में होते हैं पिक्सल्स, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है। सो अगर ये थ्री बाई थ्री का matrix बना रहा है ये पिक्सल, तो इसके अंदर तीन तीन बार नौ, यानी कि आप कह सकते हैं नाइन बाइट्स हैं, ठीक है। एक दो तीन, तीन बाय तीन का जो हमारे पास है ये एक तस्वीर है। सो जब तीन बाय तीन बाय तीन की हमारे पास एक तस्वीर यहाँ पे मौजूद है तो ये तीन बाय तीन का matrix है। तो जब भी मैं इसके अंदर कुछ भी लिखूंगा, से फॉर एग्जांपल मैं इस तस्वीर के अंदर जो आइडेंटिफाई करना चाह रहा हूँ, हैंड राइटिंग को करना चाह रहा हूँ, और मैं कहता हूँ कि इस इसको फाइंड आउट करो ये मैंने क्या लिखा है, तो आप देखेंगे जहाँ पे मेरी तस्वीर के अंदर या जो ऑब्जेक्ट है उसके अंदर कुछ नहीं होगा, मतलब अगर बाइनरी है कलर, ये वाइट है पीछे ब्लैक है, तो वहाँ पे मेरे पास ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो। और जहाँ पे कुछ वैल्यू होगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पे वन है और इसके अंदर भी वन की कुछ वैल्यू, इसके अंदर भी, वहाँ पे कुछ कोड्स लिखे आ जाएंगे। वो कोड क्या होंगे, वो वैल्यूज़ होंगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा जाता है I would just say one, one hundred ten, one hundred twenty, one hundred thirty. तो ये क्या करेगा, ये matrix हमें बताएगा थ्री बाई थ्री का कि आपकी तस्वीर कैसे नज़र आ रही है। तो हमारे पास इनपुट matrix होता है, इनपुट के साथ साथ हमारे पास एक कर्नल भी होता है। कर्नल क्या करता है और बाकी चीज़ें कैसे काम करती हैं, जब हम matrix को और भी आगे डिटेल में देखेंगे तब I will tell you about these things. लेकिन आइडेंटिफिकेशन के लिए हम कुछ इस तरीके से रूल्स जो हैं वो बनाते हैं ताकि हमारे पास एक लीनियर वैल्यू आ जाए। अब यहाँ पे इस एक तस्वीर के अंदर आप अगर देखें, ये हमारे पास एक है जी तस्वीर। तस्वीर को जब कंप्यूटर रीड आउट करता है उसको डिफरेंट किस्म के matrix के अंदर तोड़ता है, फिर बड़े से छोटे matrix के अंदर आता है, उससे छोटे के अंदर, उससे छोटे के अंदर, उससे छोटे के अंदर, एंड एट दी एंड हमारे पास क्या होता है, आप अगर गौर करें हमारे पास एक linear array, one dimensional array में कन्वर्ट हो जाता है। तो हमारा मेन काम क्या है, तीन बाई तीन को हम वन डायमेंशनल अरे या टू डायमेंशनल अरे के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं एट द एंड. तो यही काम हमारा होता है न्यूरल नेटवर्क का, वो एक इमेज को एक सिंगल लीनियर वेक्टर के अंदर कन्वर्ट करता है, यानी कि आप matrix को वेक्टर्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। ये काम हमें कौन सिखाता है, ये linear algebra हमें सारा कुछ सिखाता है कि किस तरीके से आप वेक्टर्स को अरेज के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। और अगर आपको वेक्टर्स और matrix की समझ लग जाए, so believe me it would be easier for you to understand कि matrix किस तरीके से काम करते हैं। हम फिर क्या करते हैं, matrix को रिजॉल्व भी करते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक matrix है जिसके अंदर वैल्यूज़ हैं zero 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 one zero one zero, और दूसरा matrix भी हमारे पास zero one two three four five. हम इसको मल्टीप्लाई भी करते हैं और इसका जो आंसर आता है वो भी हम देखेंगे किस तरीके से इसको मैट्रि-, matrix को मल्टीप्लाई करते हैं, किसी एक नंबर से कैसे मल्टीप्लाई किया जाता है, and many other things we are going to see very soon. तो matrix को समझना इस वजह से नहायत ज़रूरी है। ये एक की टर्म थी, आपको बतानी थी कि matrix क्या होते हैं। होपफुली अब आपको समझ आ गई हो।